बारत माता की दोना हाथ उपर करके बारत माता की जिस घड़ी का हम सब को इंतजार था हिंदुताग के दिल के अड़ धरकन हमारे देश के मानन ये प्रदानमंत्री जी हमारे इस गोंदिया भंडारा संसद्य छेत्र में पदार चुके है उनका मैं आपकी ओर से इस दोनों जिले की जनता की ओर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मानन ये भारती जनता पार्टी के दोने जिले के जिला देक्ष सिवसिना के जिला प्रमुक रिपाई के जिला प्रमुक हमारे दोनों जिले के पालक मंत्री इनसे निवेदन करता हूँ कि मानने ये मोदी जी का हम स्वागत करेंगे सभी विदायक मोद है आपसे भी निवेदन है नगराद एक्षे जी आपसे भी निवेदन है साथ में ही हमारे महाराष्ट के यसस्वी मुख्यमंत्री माननिय देवंद्र जी पड़ोनिस इनका भी सब मिलकर के स्वागत करे दमाय बहुत कम है हमारे गवर जंकर भाव विसेंजी दिपक सावन सर्जी इन से भी निवेदन है इमानन ये प्रदान मंत्री जिगा स्वागत करे ओ बो भारत माता की फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मोदी है तो मोदी है तो कहो दिल से कहो दिल से कहो दिल से मानन ये इस महराष्ट्रे के ये सवस्वी मुख्यमंत्री मानन ये देवेंद्री जी फड़ावन मिस इनको मैं आमंतिर करता हूं कि हमारे इस सबी जन्दा को उद्भोदित करें बोलो भारत माता की भारत माता की भारत माता की वन दे मोदी है तो मोदी है तो मोदी है तो मंच पर उपस्थित हम सभी के लाडले प्रधान मंत्री और भारत के प्रधान चोकिदार अधरनियन नरेंडर मोदी जी हमारे मंत्री चंदरशेकर बावन कुले जी राजकुमार बडोले जी दक्र दीपक सावन जी हमारे उम्मीद्वार सुनिल मेंडे जी हमारे दूसरे उम्मेद्वार अशोक नेते जी विजे रांग डाले जी परणे पुके जी संजेप पुराम जी केरण वागमारे जी बाडा काशिवार जी राम चंद्रहुसरे जी खुशाल बोप्चे जी गवरी शंकर बिसेन जी डॉक्टर उपेदर कोठेकर मंचा सीन सभी महनुभाव और यहां पर उपस्तित पहन और भाईयो भंडारा गोंदिया की सीट पर हमारा मुकाबला एक ऐसी टीम के साथ है जिस टीम के कैप्टन ने पहले ही खेलने से मना कर दिया अपने आपको इस टीम का उपकप्तान बनाने बताने वाले प्रफूल भाई पटेल ने भी खेलने से मना कर दिया और इस टीम को बाहर से समर्थन देने वाले नाना पटोले नाकपूर चले गए और वहाँ पर अपनी जमानत पचाने का प्रयास कर रहे है दोस्तों आज ये जो मुकाबला हो रहा है मोदी जी के नेत्रुत्व में जिस प्रकार से गोंदिया में कोंदिया भंडारा के इतिहास में ये सबसे बड़ी सभा हो रही है मैं दावे से कहता हूँ बंडारा गौंदिया के इतिहास का सबसे बड़ा विजए ये भारतिय जनता पर्टी शिवसेना महायूति यहाँ पर हासिल करेगी अभी अभी परसो हमारे उम्मीदवार सुनील मेंडे को NCP के उम्मीदवार मिले और उनके सामने कहने लगे अरे सुनील मेरे पास प्रफुल भाई है प्रफुल भाई के पास बंगला है गाड़ी है पैसा है हिलिकाप्टर है तेरे पास क्या है सुनिल ने कहा मेरे पास मोदी है एक नौजवान जो हमने यहाँ पर दिया है ये नौजवान इभिहास करने वाला है और आज देश के अंदर जिस प्रकार का जोश देखने को मिलता है मैं को भया हूँ इस कार्ण कर्श प्रकार का जोश देखने को मोदी जी मैं आज को द्वान जोश देखने को महाराथ को इतिहास रचेगा और महाराथ को इतिहास में सबसे ज्यादा सीटे हमें मिलेगी आज या भंडारा गोंदिया मने या ठिकानी आपन बगितला सेल आपला सरकार आले अनंतर सात अत्याने इतले प्रच्णा पन सडोले या ठिकानी भंडाराचा गोंदियाचा आमचा भोगवतडार वर्गादोर वर्गयेक चा प्रच्णा शेल या ठिकानी आमचा शेत कर्यानचा धानाचा बोनस चा प्रच्णा सेल मला सांग्ताना अभिमान वाट्टो 15 वर्षा मदे कोंग्रेस राट्रवादी नी एकुण धान खरेदी केली 13 कोटी ची आले आमी 5 वर्षात केली 15 कोटी रुपयाची धान खरेदी अले माजा दावा उभ्या देशा मने 500 रुपय या ठिकाणी बोनस हाँ धाना करता देडार मोधी जिन चा नेत्रुत्वातल महाराट्रे राज्या कि जैशेद करांचा पाठी शूबाए आज आपन बगितल या ठिकाणी आप लिया जा वेगवेगला सिंचला चा योजनाए मैं प्रदान मंत्री जी आपका अभार व्यक्त करना चाहता हूँ इस महाराट्र को आपने सीचाई के लिए जो पैसा दिया वो अभूत्पुर्व है हमारी गोसे खुष जैसी योजना जो कभी समापती नहीं होती थी आज आपने उसको पैसा दिया तेड़ लाख हेक्तर जमीन पानी के निचे आ रही है हमारी गोजी खुर्ध हो, धापे वाणा टपा एक हो, धापे वाणा टपा दो हो, पूरा टोला हो, किमगा हो, कटंगी हो, कालपात्री हो, पिणके पार हो, यह सारे कैशारे प्रकल्प आज यहाँ पर पूरे हो रहे है, रजेगा उकाती, तेलवासी हुनी, जासीनगर, मोदी जी ने इसके लिए हमको इतना निधी दिया आने वाले दो सालों में ये सारे प्रकलप पूरा करके भंडारा और गोंदिया को हम लोग यहां पर सही मायने में पूरे तरीके से सुझलाम सुफलाम करेंगे। ये जनता देशभक्त जनता है हमारे गोंदिया भंडारा के जो लोग है ये देश प्रेमी लोग है और मोदी जी हम एक बात के लिए आपका धन्यवाद देते हैं इस भारत की जो शान आपने बढ़ाई है इस भारत का जो मान आपने बढ़ाया है ये भारत अब कमजोर देश यह पुरानी सरकार नहीं है यह मोदी जी की सरकार है यह ऐसी सरकार है इसकी और अगर कोई तेड़ी नजर इस भारत के और देखेगा अगर भारत के और कोई तेड़ी नजर देखेगा तो उसकी तेड़ी नजर निकालने का काम मोदी जी की सरकार करेगी यह मोदी जी की सरकार ने दिखाया है दोस्तों हमारे सेना में एक शमता तो हमेशा थी ये भारत की सेना है ये ना रुकती है ना ठकती है ना पिकती है ये भारत की सेना है इसमें हमेशा ताकत थी लेकिन भारत के राजनेताओं में भारत के प्रधान मंत्री में ये ताकत नहीं थी कि 2008 में जब और मोदी जी ने यहां पर यह दिखा दिया हमारी सेना को कहा जाओ तुम्हारा प्राक्रम दिखाओ और ऐसा प्राक्रम हमारी सेना ने दिखाया दोस्तों मुझे आश्चरी इस बात का नहीं होता मोदी जी तो ये करने ही वाले क्योंकि ये मोदी जी है आश्चरी इस बात का होता है जिस राष्ट्रवादी कॉंग्रेस के खिलाफ हम लड़ रहे हैं उस राष्ट्रवादी कॉंग्रेस का मेनिफेस्टों क्या बोलता है पाकिस्तानी आतंकवादी हमारे देश में आए हमारे लोगों को मार डाले हमारे जवानों को मार डाले और NCP का मेनिफेस्टों कहता है पाकिस्तान के साथ सववाध होना चाहिए NCP का मेनिफेस्टों कहता है पाकिस्तान के साथ बातचीत होनी चाहिए बताइए क्या NCP का मेनिफेस्टों अगर ये कहता होगा बताइए पाकिस्तान के साथ क्या बातचीत होनी चाहिए बताइए अरे शरम आनी चाहिए जो लोग कहते हैं एक और हमारे जवान मर रहे हैं और दूसरी और कहते हैं कि जा कर पाकिस्तान के साथ बातशीत करो पाकिस्तान के साथ बिर्यानी खाओ ये नया भारत है ये मोदी जी का भारत है यहाँ पर अगर कोई हमला करेगा तो ये भारत घुसेगा भी और मारेगा भी ऐसा भारत है और इसलिए दोस्तों मैं आपसे एक ही निवेदानन्त में करना चाहता हूँ बाला कोट का जो हमला हुआ उससे भारत की जो साख बड़ी है हम मोदी जी का हमेशा ही ताली बजा कर स्वागत करते हैं लेकिन बाला कोट के लिए एक बार हम ऐसा स्वागत करें कि ज सब लोग मोबाइल लिका लिए अपने मोबाइल का लाइट आन कीजिए करोडों जुगुनू दिखने चाहिए यह देखिए यह उनके लिए जिन्होंने पराक्रम किया हमारे पराक्रमी सेना के लिए और हमारे पराक्रमी प्रधान मंत्री जी के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आपकी तरफ से प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद देता हूँ जै हिन जै भारत जै हिन जै हिन जै हिन मुझे विश्वास है 11 तारीक को सुनील मेंडे ओपनिंग बैट्समन के रूप में उतर रहे और यह ओपनिंग बैट्समन आपके आशिरवाद से सेंचूरी बना कर इन लोटेगा जै हिन जै भारत बोलो भारत माता की मोदी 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 और जिस घड़ि का हम को सबको इंतजार था हमारे देश के लाड़ ले इस भारत माता का मस्टक पूरे विश्व में उचा करने का काम जिन्होंने किया है इस भारत का सन्वान पूरे विश्व में जिसने जिन्हों ने बढ़ाने का काम किया है ऐसे मानन यह पंत्रब्रदान जी को मैं आमंत्रित करता हूँ और उनके लिए चंदलाई ने मोदी जी के दिल में देखो दिल में धड़कन तुमारी है मोदी जी के निजरों में देखो मोदी जी की तस्वीर तुमारी है मोदी जी जी रहे सिर्प और सिर्प देश के लिए मोधी जी की जिंगीत दोस्तों अमानत तुमारी है हमाना तुमारी है एक दा आप ले आशिरवाद गहना साथी मिया गौंधिया सहरा दालो है मराटी नवबर्ष गुड़ी पड़वा की आप सभी को अग्रिम शुब कामना है आज सुबे से मैं निकला हूँ हिंदुस्तान के पूर्वी छोर पर अरुनाचल प्रदेश से लेकर पश्चिम मंगाल तक और वहां से फिर महरास्ट में आपके बीच लेकिन आज मैं कह सकता हूँ जिन जिन राज्यों में मुझे जाने का मोका मिला है चुनाओ प्रचार मैंने 2013-14 में भी किया था चुनाओ प्रचार मैंने अलग-अलग राज्यों की विदान सभाव में भी किया था लेकिन ऐसी लहार पहले कभी देखी नहीं है यह ऐसा चुनाव है जो देश की जनता लड़ रही यह ऐसा चुनाव है जो देश की दुश्मनों के लिए नर्मी बताने वालों को जनता ने सबक सिखाने की ठान ली है ऐसा लग रहा है जैसे एक रेली दूसरी रेली का रेकॉर्ड तोड़ती जा रही है अगर अभी देवेंद्र जी ने आप सबसे मोबाइल की लाइट आन न करवाई होती तो मैं भी यहां बैटे बैटे अंदाज नहीं कर सकता था कि कितने दूर दूर तक लोग है जब लाइट वोजी तो पता चला कहीं नजरी नहीं पहुँच रही मारास्टर के मन में क्या है देश के मन में क्या है वो सब बाते यह आपके जोश में दिख रही है इस बार महायुती महारास्ट से महा मिलावट को पुरी तरह साप करने जा रही है आपने जो लहर पैदा की है विकास विरोधी प्रगती विरोधी परिवारवादी बहुसवादियों को उखाण फैकने का जो फैसला किया है इसके लिए दोनों मुठी बन करके मेरे साथ बोलिये भारत माता की मां मांडो देवी मां मांडो देवी का जिस्दर्ती पर हासिरवाद हो और नागरा के भोले शीव जहां के रक्षा करते हो ऐसी वीरों की भूमी को मैं प्रणाम करता हूँ ताथ योप पिछली बार जब मैं गौंदी आया था तो मैंने आपसे वादा किया था कि आपके आशिरवाद और आपके प्यार को मैं सूद समेत ब्याज समेत वापिस करूँगा याद है ने ऐसा मैंने कहा था और मैंने ये भी कहा था मैं ब्याज समेत लोटाऊंगा और विकास करके लोटाऊंगा आज मैं आपके बीच आया हूँ हिसाब देने के लिए लेकिन हिसाब देने से पहले मैं आपका आभार व्यक्त करना चाहता और गौंदिया की इस धर्ती से महाराष्ट्र के सभी नागरीकों का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ और यहां से मैं हिंदुस्तान के सभी नागरीकों का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ आप सभी भंडारा गौंदिया और महाराष्ट्र की जनता के साथ और सयोग से पांच वर्सक पिना रुके पिना ठके मैं निरंतर काम कर पाया अनेक महत्वपुर्ट फैसले लिए देश को बदलने के लिए भर्सक कोशिस की गरीब के घर में टॉयलेट बनाने से लेकर के अंतरीच में सैटलाइट को मार गिराने तक जल हो थल हो नब हो अंतरीचो पांच साल लगा तार लगा रहा यह संभव हुआ है आपके आशिरवात के कारण आपके समर्थन के कारण अगर आप देश वासियों ने 2014 में मेरा साथ न दिया होता मुझे आशिरवात दिये न होते तो क्या यह हो सकता था और इसलिए आज पांच साल के बाद जब देश की जनता के पास गया निकला हो तो मेरा सबसे पहला करतवे बनता है कि दोनों हाथ जोड़ करके आप सबका धन्यवात करूँ आपका प्रणाम करूँ और आगे के पांच साल के लिए आपके आशिरवात के कामना करने आया साथियों आपके विश्वात का ही प्रणाम है कि 72 सालों के गड़ों को हम भर पाएंगे जब मैं आया था तो मैंने सरकार में विवस्ता में तीजोरी में ऐसे ऐसे गड़े देके ऐसे ऐसे गड़े देके पांच साल उन गड़ों को भरने में चले गए अब आपके सयोग से ही विकास का नवया हाइवे बनेगा आपके बरोसे से ही भारत का दुनिया में एक नई पहचान बनी अब महा सक्तियों के साथ कदम ताल का काम भी आपके साथ से ही होने वाला है आप बताईए आपके इस चौकिदार के प्रयासों से आप मेरे गौंदिया भंडारा के भाई भेहन इस चौकिदार के प्रयासों से आप संतुष्ट है ऐसा नहीं पुरी ताकत से बताओ पता चले चौकिदार की निष्टा और नियत पर आपको विश्वास है देश सही दिशा में जा रहा है आपको भरोसा है आपका इविश्वास यही मेरी पूंजी है यह आपका यही विश्वास देश में बड़े और कड़े फैसले करा रहा है सर्जिकल स्ट्राइक याद है ना आतंकियों को कैसे घर में गुश कर मारा याद है ना आजकल दिल्ली के एर कंडिशन कमर में बैटे हुए लोग नहीं नहीं कथाएं बाजार में छोड़ते रहते जिनको मोदीद शब्द सुनते ही निंद खराम हो जाती है यह लोग चला रहे हैं यह जो बाला कोट की घर्टा है न अब महिना हो गया लोग भूल रहे हैं भूल रहे हैं आपको क्या लग रहे है भूल रहे हैं क्या याद है क्या देश को अरे यह देश 1962 की लड़ाई भी नहीं भूला है तो बाला कोट कैसे भूल सकता है साथियों जब बाद देश की होती है तो हमारे लिए देश प्रथाम पार्टी उसके बाद में हमारे लिए दल से बड़ा देश है लेकिन सच्चा ये भी है कि हमारा देश तसकों तक एक ऐसी उल्टी दिशा में ही चला है आतंकियों पर कारवाई के बजाएं तुस्टी करन के नाम पर उन्हें बचाने का काम किया गया है अब देश में अपनी दिशा भी बदली है और आगे बढ़ने की गती भी बदली है लेकिन महाराष्ट के साथियों कौंदिया के भाईयों बहनों कौंग्रेस द्वारा देश को एक बार फीर अस्तिर करने की साजीश आप देख रहें इनका एक आदत है या तो पुरा कबजा करो नहीं तो फिर कन्फूजन करो और आज वो देश में कन्फूजन पैदा करने में लगे हैं क्योंकि उनको मालूम है मोदी है तो लोगों की बलाई हो रही है और उनकी मलाई छू हो रही है अब मुझे बताईए मुझे बलाई वालों के लिए काम करना चाहिए कि मलाई वालों के लिए कल इन लोगों ने जो ड़कोसला पत्र जारी किया है वो राश्टिय सुरक्षा से खिलवार का दस्तावेज है कॉंग्रेस का ड़कोसला पत्र पाकिस्तान की साजिसों का योजना पत्र है कॉंग्रेस का ड़कोसला पत्र देश के वीर जवानों के मनोबल को तोड़ दे का शड्यंत्र है कॉंग्रेस का ड़कोसला पत्र भारत तेरे टुकडे होंगे का नारा लगाने वालों का साजिस पत्र है साथियों इस खेत्र में नक्सली हिंसा से निपटने में हमारे जवान निरंतर डटे हुए महारास्ट में हिंसा भालाने वाले इन माववादियों के दिन अब गिन चुके हैं लेकिन मेरे प्यारे भाईयों भेनों आपको सावधान रहना हो अगर थोड़ी सी भी चुक हुई अगर इन महा मिलावर करने वालों को जराबी मोका मिला तो नक्सल माववादियांदोलन को और गती मिलने वाली है ताथ यो जब हमारी सरकार हिंसा के लिए उकसाने वाले अर्बन नक्सलियों को सजा दिलाने का प्रयास कर रही है तब कॉंग्रेस और NCP के नेता कैसे उनके साथ खड़े हो जाते हैं ये आपने भली भाती देखा अब तो कॉंग्रेस ने खुल कर कोशना की है कि अगर कोई अर्बन नक्सली देश विरोधी काम करता पकड़ा जाए तो उस पर देश द्रो का केस नहीं चलेगा मेरे प्यारे भाईयो बैनों आपको ये बात मंजूर है ये कॉंग्रेस सही कर रही है ये NCP सही कर रही है मुझे बताएं ये देश का हाल क्या होगा कि आपके रहते हुए देश का ऐसा हाल होने देंगे ये देश द्रोईयों को मुक्ती दिलाने वालों को आप मोका देंगे क्या क्योंकि कॉंग्रेस दे देश द्रोई से जुड़े कानून को ही हटाने का फैसला किया है क्या देश द्रोई का कानून हटना चाहिए ऐसे नहीं क्या देद्रो का कानून हटना चाहिए मेरी माताई बहने बहुत सड़ बड़ी संगा में या बैट ये बताईए देद्रो का कानून हटना चाहिए भारत को तोड़ने की कोशिश करने वालों को खुला लाइसेंस मिलना चाहिए क्या हजारों जवानों के बलिदान का अपमान करने वाली कॉंग्रेस और उसके साथ ही NCP को सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए मैं तो देश्ट के रक्षा मंत्री रहे शिमान सरत पवार जी से पूछना चाहता हूँ क्वा कॉंग्रेस के डुकके डकोसला पत्र से सहमत है क्या अरे आप तो रक्षा मंत्री रहे हैं अरे आपका जन्म छ्चत्रपदी सिवाजी माराज की दर्ति पर हुआ है क्या मुवा पे ताले लगागे बैठ गए हो इतनी क्या काना है कॉंग्रेस के इन पापों को ढो रहे वो मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या वो देश की सेना को देश के सुरक्षा बनों को कमजोर करने के कॉंग्रेस के फैसले से साहम आता है और शरद रावने जवाब देना पड़ेगा साथियों अपने राजनितिक अस्थित्व को खोने की बोकलाट में ये महा मिलावटी लोग आए दीन सुबे साम ये चौकिदार को गाली देने में जुटे है उनको मेरे काम से ज़्यादा मेरे नाम से समस्या है पहले चाहे वाले इतिहाद से उनको दिक्कत थी अरब चौकिदार से हो गई है मैंने क्या किया इससे ज़्यादा उनको इस बात की चिंता है कि मैं कहां पैदा हुआ किस परिवार और किस समाथ से उड़कर मैं उपर आया यही गणीत यही एहसास दिलाने का प्रयास कदम कदम पर ये कर रहे है मैं आपको कुछ उधारन देता कॉंग्रेस के नामदार जगर जगर कहते फिर रहे हैं कि मोदी जैसे तो हम अमीरों के यहां चोकिदारी करते हैं क्या यह शब्त शोभा देते हैं क्या कॉंग्रेस के एक राग दरबारी मुझे सौचाले का चोकिदार बोल रहे हैं सरत पवार जी की पार्टी के नेता चोकिदार को जाहिल बता रहे हैं जम्मू कश्वीर में इनकी महा मिलावट के एक साधी कहते है कि बोदी को देश चलाना नहीं आता है बाही और बेहनों देश कैसे चलना चाहिए क्या वैसा चलना चाहिए था जैसा 2014 से पहले चल रहा था जब जबान भी परेशान था किशान भी परेशान था और नव जबान भी निराशा में डुबा था यूरिया के लिए लंबी लंबी कतारे लगा करती थी किसानों को लाठिया खानी पड़ था फिदर्प के किसानों के लिए पैकेज गोसित होते थे वो बिचोलियों की जिब में चले जाते थे किसान के पानी के हजारों करोड रुपिये एन्सीपी और कॉंग्रेस के लोकों की जेप में चला जाता था क्या देश ऐसे चलना चाहिए था चीलों के शहर इस शहर को जिन्होंने अपने कुशासन से बुंद बुंद पानी के लिए तरसा दिया क्या ऐसे देश चलना चाहिए था कोसी खुर्दबान धापे वाड़ा और जासी नगर परियोजनाओं के साथ इन्होंने जो बरताव किया कैसे देश चलना चाहिए था हम इन परियोजनाओं को पूरा कर रहे हैं जिससे यहां के किसानों के दिक्कत दूर की जा सके इसका फायदा आपको मिलना शुरू भी हो गया साथ क्यों मोधी को देश ने चोकिदारी दी तो उसके पीछे की भावना सपश्ट थी इसी भावना के अनुरूप काम करते हुए आपके इस चोकिदार ने थान, तूर, सहीद, पाइस फसलों का MSP लागत का डेज गुना ताय कर दिया इतना ही नहीं कॉंगरेस, NCP की जब सरकार थी तो पाँच वर्सों में महरस्ट में इन्होंने जितनी दाल खरी दी उससे 15 गुना ज़्यादा दाल ये चोकिदार की सरकार ने खरी दिये और अभी हमारे देवेंद्र जी आंकड़े दे रहे थे कि उनके समय कितने कोटी का काम हुआ और इनके समय कितने कोटी का काम हुआ हिसाप-साप-साप है भाई इससे किसानों को तो अच्छे दाम मिले ही है करीबों को उचीज मुल्ले पर दाल भी उपलब्ज हो पाई है साथियों 2022 तक जब हिंदुस्तान के आजादी के पचातर साल होंगे इम्बेरा सपना है और आपके आशिरवात से पूरा भी होने वाला है 2022 आजादी के जब पचातर साल होंगे तब दो सपने मुझे पूरे करने है एक मेरे देश के किसानों के आज़ दोगुनी हो और दूसरा हिंदुस्तान में एक भी परिवार ऐसा नहों जिसको रहने के लिए पक्का घर नहों आपका वोट हर गरीब को घर देने वाला है और जब जिसको घर मिलेंगे उसके आज़िरवात आपको मिलने वाले किसानों के आज़ दोगुनी हो सके इसके लिए भी एक एतिहासिक फैसला चौकेदार की सरकार नहीं किया है पी-एम किसान सम्मान योजना के माध्यम से 75,000 करोड रुपे हर वर्ष करीब 12 करोड किसान परिवारों के बैंक खाते में जमा किया जा रहा है इसमें गौंदिया सहीट पूरे महाराच्र के सबा करोड किसान परिवार है इनमें से 16,000,000 से अधिक किसानों के बैंक खाते में पहली किस्त आभी चुकी है और बाकियों के खाते में भी जल्द ही पैसे पहुंच जाएंगे भाई और भेनों हमारी सरकार की नीती और नियत दोनों आपके सामने खुली किताब की तरह है सबका साथ सबका विकास हमारा प्राण है और सबको सम्मान ये हमारी प्रतिवत्दता है इसी सोच के साथ हमने 5 साल से काम किया यही कारण है कि हमने दलीत, आदिवासी, वंचीत, पीडीत, शोचीत हर्च समाज को उपर उठाने का एक प्रयास किया जिन बाबा साब आमबेड करको कॉंग्रेस ने अपमानित करने में कोई कसर नहीं चोड़ी देजबर में उनसे जुड़े स्थानों को 35 में बदलने का काम इस चौकिदार की सरकार ने किया है हमारे आदिवासी नायक नायकाओं के युगदान को संजोने के लिए देजबर में समारकों का निर्मान भी हमारी सरकार कर रही है भाई और बेनों मैंने आपके बीच आकर कभी दावा नहीं किया कि मैंने सारे काम पूरे कर दिये अरे जो सत्तर साल सरकार चला चुके है वो नहीं कर पाए तो ये पांच साल वाला क्या कर से लेकिन अनेक छेत्रों में हमने महत्वपुण काम किये अनेक छेत्रों में काम तेजगती से आगे बढ़ रहे है और बहुत सारे काम निकट भविश में पुर्णता पर है आपका इस चौकेदार पूरी इमानदारी से अर्पना करतब वे निभा रहा है आज हम जो भी काम कर रहे हैं वो जब पूरा होने की तरफ बढ़ेंगे तो देश समर्थ होगा देश सक्षम होगा देश सुरक्षित होगा भाईव और भेनों मुझे विश्वात है कि 11 एप्रील को आप इस चौकेदार के प्रयासों पर मुहर लगाएंगे कमल के निशान पर बटन दबाएंगे और भाईव भेनों आपका हर कमल आपका हर बोट सीधा सीधा मोधी को मिलने वाला है और भाईव यह NCP के देता बड़े बड़े खैरखा जरा उनको यह भी कभी पूछ ले ना मैं आज बरी चारी चीज़े बताना नहीं चाहता हूं लेगे उनको पूछ लिजिए कि आज कल उनको निंद क्यों नहीं आती पूछोगे कि आपको निंद क्यों नहीं आती है निंद का कारण है उनकी निंद आज कल दिल्ली की तिहाड जेल में जमा पड़ी है उनको डर सता रहा है जो अंदर गया है वो कुछ बोल देगा तो होगा क्या बड़े परेशान है और वो दिन दूर नहीं है जब सारी चीज़े खुल करके बाहर आएगे भाईयों सारे भाईयों भाईयों आप इतनी बड़ी तादाद में हम सब को आशिरवात देने के लिए आए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्ते करता हूं और मेरे साथ आप जुरूर बोलिए मैं कहूंगा मैं भी आप कहेंगे चौकिदार कहेंगे पूरी ताकत चे कहेंगे हाथ उपर उठा करके करेंगे आवाज जहां तक पहुंचनी चाहिए वहां तक पहुंचाएंगे मैं भी मैं भी मैं भी गाउं गाउं गली गली शहर शहर डॉक्तर भी शिक्षक भी इंजिनियर भी युवा भी महिला भी बच्चे भी बुजुर्ग भी किसान भी कलाकार भी हिंदुस्तान हिंदुस्तान सीमा पार शीमा की रक्षा करने वाले भाईयों भेनों इन सभी चौकिदारों का कवरव करते हुए मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद का करते हुँ बहुत वाले भी हिंदुस्तान हुए हुए रुए झाल झाल